Welcome back on my channel Maths wid Magic. आज हम लोग एक्सरसाइज 20A का question number, look, question number 20 देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखेंगे एक्सरसाइज 20A का, जो कि चैप्टर है volume and surface area of solid class 8 का, बुक है R S Aggarwal. देखो, उसे समझने से पहले, इस क्वेश्चन को समझने से पहले, जैसे यहाँ देखो क्या लिखा है, क्वेश्चन लिखा है find the volume of wood use to make a closed box of outer dimension, जिसका बाहरी डायमेंशन दिया है, लेंथ ये है, इंटू करके लिखा है, तो ये लेंथ है, ये ब्रेथ है एंड ये हाइट है। 60 centimetre length, 45 breadth, 32 height. And the thickness of the wood being used is 2.5 centimeter all around. और जैसे उस बॉक्स को बनाने के लिए 2.5 सेंटीमीटर चारों ओर मतलब थिकनेस यूज है, ठीक है ना, लकड़ी का थिकनेस है। तो बताओ कि कितना यूज हुआ है, find the volume of the wood use to make the closed box. तो देखो, उससे समझने मतलब उस क्वेश्चन को समझने से पहले एक बात समझो। जैसे मा-, इसको मान लीजिए हम कवर कर देते हैं, suppose if we cover this, देखो मेरे पास डब्बा था नहीं ये, तो हम टूटा फूटा ये डब्बा मिला, ये क्यूबॉइडिकल बॉक्स हो गया, ठीक है, this is cuboidal box, okay. तो करना क्या है कि इस क्यूबॉइडिकल बॉक्स को बनाने के लिए कितना वुड का यूज हुआ। मान लीजिए ये वुडन बॉक्स है, इस क्यूबिडिकल बॉक्स को बनाने के लिए कितने वुड का यूज हुआ, जिसका बाहरी dimension, outer dimension, outer dimension क्या, this length, this breadth and the height, this height, height is given, okay. और इनर डायमेंशन क्या होता है, लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट, ठीक है, बात समझना। तो हमें पता करना इस पूरे बॉक्स को बनाने के लिए, इस बॉक्स को बनाने के लिए जिसका ऊपर भी कवर है, ठीक है, कितने वुड की ज़रूरत हुई है। तो बात समझो, ये जो है यही ना, मान लीजिए ये वुड है तो यही ना वुड है, ये, ये जो यूज़ हुआ ये वुड, ये पूरा वुड, ये पूरा वुड और ये पूरा वुड, इधर का ये बेस वाला वुड, और मान लीजिए ऊपर होता कवरिंग तो ऊपर का वुड, यही तो हमें पता करना है कि इस पूरे बॉक्स को बनाने के लिए कितना वुड का जरूरत पड़ा है। अब सुनो, जिसका मान लीजिए ये वुडन बॉक्स है, इसका लेंथ दिया है, आउटर लेंथ, ठीक है, आउटर डायमेंशन, तो length is given, breadth is given and the height is given, also height is given, ठीक है ना, लेंथ ब्रेथ हाइट तीनों दिया है। और कह रहा है कि थिकनेस जो है ना लकड़ी का, वो क्या है, 2.5 है। तो हमें पता करना है कि कितना यूज हुआ इस बॉक्स को बनाने के लिए। सुनो, तो हम क्या करेंगे, इसका आउटर डायमेंशन निकालेंगे, फिर इनर डायमेंशन निकालेंगे, ठीक है। आउटर डायमेंशन में से बाहर का जो डायमेंशन होगा उसमें से अंदर का जो स्पेस ऑक्यूपाई वाला वॉल्यूम होगा उसे निकाल देंगे, माइनस कर देंगे आउटर में से, बात समझना, बाहर के डायमेंशन में से अंदर का डायमेंशन फिर निकालेंगे, माइनस कर देंगे, तो ये थिकनेस नहीं निकल जाएगा, है कि नहीं।
समझ आ रहा है? हम इस अंदर में कितना इसका वॉल्यूम है वो निकालेंगे, फिर बाहर का क्या है इसका वॉल्यूम, एक्सटर्नल वॉल्यूम, ठीक है, वो निकालेंगे। हाँ निकाल लेंगे तो अंदर बाहर वाले से अंदर वाले को माइनस करेंगे तो ये वाला पार्ट नहीं बचेगा, ये बचेगा ना, है कि नहीं? ये जो है ये पार्ट नहीं बचेगा, यही पार्ट बचेगा, तो वो हो जाएगा thickness of the wood use to make the cardboard. देखो अब समझना, थिकनेस दिया है 2.5, तो देखो जैसे ये ब्रेथ है, हाँ, तो ऐसे करते हैं तो कुछ लेंथ का पार्ट यूज हो जा, जैसे ये लेंथ पूरा कुछ है तो ये वाला जब ऐसे रख दिए तो ये पार्ट, ये जो लेंथ वाला पार्ट इस ब्रेथ में भी आ गया, इस ब्रेथ में ये वाला पार्ट आ गया, इधर से भी आ जाएगा, है कि नहीं? देखो कुछ ना कुछ पार्ट तो आएगा ना, उसी तरीके से इधर से भी आएगा, इधर से भी। अब सुनो, जब हम इस, इस को इस वाले पे रख रहे हैं, जैसे जैसे मान लीजिए ये कुछ है, उस पे हम ऐसे रख रहे हैं, तो ये जो है इधर का ये वाला पार्ट कुछ ना कुछ तो ऑक्यूपाई कर ले रहा है ना, मतलब यूज हो जा रहा है, है कि नहीं है? तो अब देखो क्वेश्चन हम को हम बनाते हैं, फिर आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो ये बॉक्स है, क्यूबॉइडिकल बॉक्स है, जिस सिक्स साइडेड बॉक्स है, ठीक है, हमें निकालना है और इसका ना इंटरनल कुछ वॉल्यूम होगा और थिकनेस है ये, तो देखो लेंथ के साइड भी थिकनेस है, ब्रेथ के साइड भी थिकनेस है, है ना, और हाइट में भी कुछ ना कुछ थिकनेस तो इसका यूज हो ही जा रहा है ना, है ना, ठीक है। ये तो देखो एक्सटर्नल डायमेंशन, इंटरनल डायमेंशन अंदर का हो गया, कुछ ना कुछ स्पेस तो है ही, ये, ये हो गया इंटरनल डायमेंशन, यानी कितना स्पेस ऑक्यूपाई करता है ये, और एक्सटर्नल डायमेंशन मतलब ये थिकनेस को जोड़ कर निकाला जाता है एक्सटर्नल डायमेंशन, ठीक है। ये जो थिकनेस है ना, ये, ये जुड़ा होता है एक्सटर्नल डायमेंशन में, और इंटरनल डायमेंशन में थिकनेस हटा दिया जाता है। तो इस एक्सटर्नल वाले डायमेंशन से इंटरनल डायमेंशन को जब माइनस करेंगे, एक्सटर्नल डायमेंशन ये पूरा, हाँ, उसमें से इंटरनल डायमेंशन माइनस करेंगे तो हमें क्या निकल जाएगा कि कितना यूज हुआ है इसे बनाने के लिए वुड, ठीक है। देखो एक्सटर्नल लेंथ दिया है, एक्सटर्नल लेंथ क्या है भाई, क्योंकि देखो outer dimension, it is mentioned outer dimension, इसलिए हम कह रहे हैं आउटर मीन्स क्या, बाहरी, तो बाहरी मतलब एक्सटर्नल। एक्सटर्नल लेंथ है आपका 60 सेंटीमीटर, एक्सटर्नल ब्रेथ है आपका 45 centimetre and height, external height है आपका 32 सेंटीमीटर। चलो बढ़िया, अब हम एक्सटर्नल यानी लेंथ ब्रेथ हाइट दिया तो पूरे मतलब इस बॉक्स का, वुडन बॉक्स का तो निकाल सकते हैं external volume of wooden box is equal to length 60 into breadth 45 into height 32 centimetre cube. Let's find out. Look, external dimension हमें मिल गया, ठीक है, एक्सटर्नल, अ, वॉल्यूम हमें मिल गया, यानी बाहर का, ठीक है। अब सुनो, हमें निकलना है, निकालना है इंटरनल वॉल्यूम भी। तो इंटरनल, इंटरनल लेंथ क्या होगा, देखो ये जो वुड है ना, हम बताए ना, जैसे देखो ये वुड, ये लेंथ है और ये वाला ऐसे लगा, हाँ, तो इसका कुछ ना, इसका ये जो है थिकनेस इस पे, इस पे लग गया, तो ये इधर भी यूज हो गया है ना, जैसे इधर तो है ही, तो ये इधर यूज हो गया ना, इसका भी यूज हो गया और इसका भी थिकनेस यूज हो गया, है कि नहीं। हाँ, तो इसी कारण से हम क्या करेंगे, एक्सटर्नल लेंथ जो है 60, उसमें से दोनों साइड से, जैसे ये लेंथ है, ये लेंथ है, हाँ, तो इधर से भी यूज हुआ लेंथ और इधर, इधर से भी लेंथ यूज हो गया ना, तो उसमें से एक बार 2.5 फिर माइनस 2.5, तो 60 में से 2.5 दो बार माइनस करेंगे तो इट विल बी 55 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर इंटरनल ब्रेथ है, है 45, ब्रेथ में भी क्या करेंगे, ब्रेथ में भी उसी तरीके से दोनों दो बार माइनस करेंगे, क्योंकि ये बॉक्स क्या है, क्लोज्ड है, ठीक है, तो माइनस करेंगे तो it will be 40 centimetre. And internal height क्या है, इंटरनल हाइट है 32, तो 32 से भी देखो, क्योंकि बॉक्स क्लोज है, बात समझना, तो हाइट भी तो दोनों साइड से यूज हो गया ना, है ना, बंद है बॉक्स इसलिए हाइट भी दोनों साइड से, तो अगेन इसमें से 2.5 into two point, sorry, minus two point five कर लेंगे, तो 32 में से 2.5 प्लस 2.5 5, 5 में से 32 में से 5 गया, it will be 27 centimetre. Got it? ये हो गया लेंथ ब्रेथ हाइट। तो देखिए लेंथ, लेंथ मिल गया, ब्रेथ मिल गया, हाइट मिल गया, तो क्या हम internal volume of box, wooden box निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, 55 into 40 into 27 centimetre cube. Okay, let's multiply this. तो देखो ये, ये मिल गया हमें internal volume of wooden box, ठीक है। एक्सटर्नल पता है, इंटरनल पता चल गया। अब देखो एक्सटर्नल में से इंटरनल माइनस कर देंगे, इसको इस पूरे में से इस वाले, इस वाले को इस पूरे में से माइनस कर देंगे, तो सिर्फ ये थिकनेस, ये पता चलेगा कि ये कितना, ये कितना वुडन, वुड यूज हुआ है इसे बनाने में, सिर्फ थिकनेस पता चल जाएगा, है ना। मतलब पूरे चारों तरफ बनाने में कितनी लकड़ी की यूज हुए वो पता चल जाएगा। तो लिखेंगे wood used to make the box is equal to external Volume minus internal volume. External is what? Eight four eight six four double zero centimetre cube minus five nine four double zero centimetre cube. दो जीरो दो जीरो सेंटीमीटर क्यूब माइनस कर लेते हैं। देखो एट में से फोर गया, दो जी, एक जीरो में से एक जीरो गया जीरो, इस जीरो से ये जीरो गया यहाँ जीरो, फोर में से फोर गया जीरो, इस सिक्स में से तो नाइन जाएगा नहीं तो ये ले लेगा सिक्सटीन में से नाइन गया सेवन, यहाँ बचा सेवन, सेवन में से फाइव गया टू, तो ये जो सत्ताईस हजार centimetre cube will be the answer, centimetre cube will be the answer. Clear? यानी लकड़ी कितना यूज हुआ, इतना, ठीक है। It will be volume of wood used to make the box. Okay, thank you. अगर वीडियो अच्छा लगा तो please do not forget to do likes and comments, and अगर, अगर अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you once again.